उत्तर प्रदेश में कांवड़ रूट पर नेम प्लेट लगाने वाले फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। नेम प्लेट विवाद पर सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश सरकार को बड़ा झटका दिया।
और name plate लगाने का फरमान सुनाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने इन तीनों राज्यों की सरकार को नोटिस जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने UP, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश सरकार को नोटिस जारी करके शुक्रवार तक जवाब देने को कहा है। राज्यों के जवाब देने तक इस आदेश पर रोक रहेगी। शीर्ष अदालत ने अपने अंतरिम आदेश में कहा है कि दुकानदारों को पहचान बताने की जरूरत नहीं होगी और केवल दुकानदारों को अपनी दुकानों में खाने के प्रकार ही बताने होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि खाना शाकाहारी है या मांसाहारी केवल ये बताना होगा और अब किसी भी दुकानदार को name plate लगाने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा। इस मामले की अगली सुनवाई अब 26 जुलाई को होगी, जिसमें राज्य सरकारें अपनी अपनी दलीलें पेश करेंगी।
और आज इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में लंबी बहस चली। याचिकाकर्ताओं के वकीलों ने UP, मध्य प्रदेश और उत्तराखंड सरकार के इस आदेश को चिंताजनक बताया। याचिकाकर्ताओं के वकील ने सुप्रीम कोर्ट में दलील दी, दुकान के बाहर नेम प्लेट लगवाकर पुलिस अधिकारी विभाजन पैदा कर रहे हैं। वकीलों ने सरकार के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दलील दी कि अल्पसंख्यकों की पहचान करके उनका आर्थिक बहिष्कार किया जा रहा है। याचिकाकर्ता के वकील CU Singh ने कहा कि शासन का आदेश समाज को बांटने जैसा है। और जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे विवाद को गंभीरता से सुना। सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि ये एक प्रेस वक्तव्य था या एक आदेश, जिसके जवाब में याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि पहले एक प्रेस बयान आया था, लेकिन फिर पुलिस ने इसे लागू करवाना शुरू कर दिया। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट के जज ने पूछा कि इस आदेश का पालन कैसे करवाया जा रहा है, जिसके जवाब में वकील ने कहा कि राज्य सरकार दलील देती है कि सभी दुकानदार स्वेच्छा से अपनी दुकान के बाहर अपना नाम लिख लें, लेकिन पुलिस इसे सख्ती से लागू करवा रही है। सुप्रीम कोर्ट के जज ने पूछा कि क्या कभी पहले ऐसा हुआ है, जिसके जवाब में वकीलों ने कहा कि देश में ऐसा पहले कभी नहीं किया गया है, इसका कोई वैधानिक समर्थन नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि यह आदेश किन दुकानों पर लागू होता है और किन्हें नेम प्लेट लगाने को कहा गया है। वकीलों ने जानकारी दी कि पुलिस केवल खाने पीने के होटल वालों को ही नहीं बल्कि रेहड़ी पटरी और चाय की छोटी सी दुकान लगाने वालों को भी नेम प्लेट लगाने के लिए विवश कर रही है। वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि स्वेच्छा के नाम पर जबरन आदेश लागू किया जा रहा है। जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट में लंबी बहस चली और आखिरकार जस्टिस भट्टी ने UP, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश सरकार के फैसले को गलत बताते हुए नेम प्लेट लगाने पर रोक लगा दी। हालांकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला सामने आते ही मामले में सियासत भी गर्मा गई।
और कांग्रेस ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला सामने आते ही योगी सरकार के खिलाफ हमला बोल दिया। कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी ने कहा कि अदालत का फैसला UP सरकार के मुंह पर तमाचा है।
जिनको जो खाना है ये उन पर छोड़ देना चाहिए, वो स्वेच्छा से खाएं पिएं, कहां से लें, क्या करें, ये उनकी इच्छा होना चाहिए, किसी सरकार की नहीं।
मैं सुप्रीम कोर्ट के इस निर्णय का, अंतरिम आदेश का स्वागत करता हूं।
वहीं सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद कांग्रेस नेता इमरान प्रतापगढ़ी ने यूपी सरकार को चेतावनी भी दी और कहा कि देश संविधान से चलेगा।
माननीय उच्चतम न्यायालय का एक बार फिर से बहुत शुक्रिया अदा करता हूं, जिसने ये बता दिया कि ये देश संविधान से चलेगा, किसी ऐसे सरकारी फरमान से नहीं चलेगा जो समाज को, देश को बांटने की कोई कोशिश कर रहा हो।
विपक्ष तो विपक्ष, एनडीए में शामिल सहयोगी दलों के नेता भी आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर खुशी जताते नजर आए। एनडीए में शामिल नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू की तरफ से भी इस फैसले पर खुशी जाहिर की गई।
और जेडीयू नेता केसी त्यागी ने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को स्वागत योग्य बताया।
मैं सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का स्वागत करता हूं। हमारा एप्रीहेंशन था कि इससे समाज में विभाजन पैदा होगा। सुप्रीम कोर्ट ने इसका नोटिस लिया। धन्यवाद।
अखिलेश यादव ने यूपी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि सांप्रदायिक राजनीति का दिया बुझने से पहले फड़फड़ा रहा है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला इसी की निशानी है।
ये सांप्रदायिक राजनीति का दिया फड़फड़ा रहा है, इसलिए फैसला ले रहे हैं।
विपक्षी दलों ने यूपी, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश सरकारों को घेरा तो इस मामले में बीजेपी की तरफ से भी बयान सामने आया।
न्यायालय ने जो भी आदेश दिया होगा उसका तो पालन होगा ही होगा, और आगे क्या विषय है उसको अध्ययन करके जो सरकार की ओर से जवाब लगना होगा वो लगाया जाएगा।
इस विवाद की गूंज आज संसद में भी सुनाई दी। राज्यसभा में विपक्षी पार्टियों के सांसदों ने इस मामले में चर्चा की मांग की। राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने चर्चा की मांग वाले नोटिस को खारिज कर दिया।
चूंकि अखिलेश यादव ने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को योगी सरकार की विदाई से ही जोड़ दिया और इशारों ही इशारों में दावा किया कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सत्ता जाने वाली है, इसलिए अखिलेश के बयान पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने पलटवार किया।
लालू भैया, मैं आपके ऊपर कुछ बोल भी नहीं सकता कि जब 2014 के पहले लालू भैया आप किंग मेकर बने थे, उस समय स्टेटस के नियम कानून थे, आप चाहते तो दिला सकते थे, लेकिन आप तो उस समय कांग्रेस के गोद में खेल रहे थे।
वहीं सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बीच बागेश्वर धाम के प्रमुख पंडित धीरेन्द्र शास्त्री का भी एक बयान खूब वायरल हो रहा है। बागेश्वर धाम के प्रमुख पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने name plate लगाने वाले फरमान को बागेश्वर धाम में लागू करने का अल्टीमेटम दे दिया।
और साफ तौर पर कह दिया गया कि बागेश्वर धाम के सभी दुकानदार 10 दिनों के अंदर अपनी अपनी दुकान के बाहर अपने नाम की name plate लगा लें।
आपको भी हम कह रहे हैं कि धाम पर अपनी दुकान के बाहर name plate जरूर लगाएं।
ताकि ये पता लगे कि राम वाले कौन है और रहमान वाले कौन है। हमें ना राम से दिक्कत है ना रहमान से दिक्कत है, हमें कालनेमियों से दिक्कत है।
दुकानदारों को पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने चेतावनी दी कि अगर श्रद्धालुओं की पवित्रता के साथ खिलवाड़ हुआ तो फिर ठीक नहीं होगा।
जो हो वो अपनी नेम प्लेट पर बाहर टांग दो ताकि आने वाले श्रद्धालुओं का धर्म भ्रष्ट ना हो। ये हमारी आज्ञा है। बागेश्वर धाम के सभी दुकानदार 10 दिन के अंदर name plate टंगवा लें, नहीं तो इसके आगे विधिक कार्रवाई धाम समिति की तरफ से कानून को साथ में लेकर कानून को ज्ञापन, प्रशासन को ज्ञापन दिया जाएगा, फिर बाद में मत कहिएगा।
हालांकि बागेश्वर धाम के प्रमुख पंडित धीरेन्द्र शास्त्री का ये बयान सुप्रीम कोर्ट के आज आए इस फैसले के पहले आया, लेकिन उनका ये बयान अब चर्चा का विषय बना हुआ है, क्योंकि पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने दुकानदारों को अल्टीमेटम दिया कि किसी को भी अपना नाम बताने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
वहीं पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा कि दुकानों के बाहर नाम लिखना अच्छी बात है क्योंकि इससे भ्रम की स्थिति नहीं रहती है।
देखिए, हमारा उद्देश्य मांग के नाम रखने से कोई बड़ी बात नहीं, पर सत्य सामने आना चाहिए। अपने बाप को बाप कहना चाहिए, दूसरे के बाप को बाप नहीं कहना चाहिए।
पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा कि दुकानदार अगर अपनी दुकानों के बाहर name plate लगाएंगे तो इससे ग्राहकों में भ्रम नहीं होगा और वो आसानी से होटल में खाना पीना कर सकेंगे और उनकी पवित्रता भी बनी रहेगी।
उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में मामूली विवाद के बाद कांवड़ियों ने जमकर हंगामा किया। आरोप है कि कांवड़ खंडित कर भाग रहे कार चालक को के पीछे जा रहे थे। कांवड़ियों ने पीछा कर इस कार चालक को पकड़ लिया।
और उसके साथ मारपीट शुरू कर दी। वहां मौजूद लोग बीच बचाव करते रहे, लेकिन कांवड़िया उस शख्स की पिटाई करते रहे। इतना ही नहीं, कांवड़ खंडित होने से गुस्साए कांवड़ियों ने उसकी गाड़ी को भी नहीं बख्शा और उसमें जमकर तोड़फोड़ की। सामने आए वीडियो में दो कांवड़िए कार की छत पर चढ़ गए और तोड़फोड़ करने लगे। इस दौरान कांवड़ियों ने कार के शीशे, दरवाजे तोड़ दिए। हंगामा कर रहे कांवड़ियों का गुस्सा इससे भी जब शांत नहीं हुआ तो उन्होंने सड़क को जाम कर दिया, जिससे दोनों तरफ गाड़ियों की लंबी कतार लग गई। जो गाड़ियां जहां थी वो वहीं खड़ी हो गई। हालांकि इसकी जानकारी मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुंची और उन्हें समझाने की कोशिश की, लेकिन कांवड़ियों का गुस्सा शांत नहीं हुआ और वो पुलिस के सामने ही हंगामा करते रहे।
ढाबे पर सीसीटीवी कैमरा लगा भी है। हम लोग पूरे घटनाक्रम का फुटेज डीवीआर से निकाल रहे हैं और उस पूरे घटनाक्रम को हम लोग देख के फिर आगे की छानबीन भी करेंगे।
काफी कोशिश के बाद पुलिस ने हंगामा कर रहे कांवड़ियों को शांत कराया, जिसके बाद कांवड़िए वहां से आगे बढ़ गए। हालांकि एहतियात के तौर पर वहां कुछ पुलिस वालों को तैनात कर दिया गया।
उत्तर प्रदेश के वाराणसी में गंगा जमुनी तहजीब की एक अनोखी तस्वीर देखने को मिली। सावन के पहले सोमवार के मौके पर काशी विश्वनाथ मंदिर में दर्शन करने पहुंचे श्रद्धालुओं का फूलों से स्वागत किया गया।
और ये स्वागत मुस्लिम समुदाय से जुड़े लोगों ने किया। इसके लिए मुस्लिम समुदाय के लोग फूल लेकर वहां खड़े दिखाई दिए। इस दौरान जो भी श्रद्धालु मंदिर में दर्शन के लिए जाता दिखाई दिया, उन पर फूलों की बारिश कर उनका स्वागत किया।
सावन के प्रथम सोमवार को आज वाराणसी के काशी विश्वनाथ मंदिर परिसर में जो भी श्रद्धालु दर्शन पूजन के लिए जा रहे हैं, मुस्लिम समुदाय के लोग, अल्पसंख्यक समुदाय के लोग उन पर गुलाब की पंखुड़ियां बरसा करके उनका स्वागत कर रहे हैं।
इस दौरान कुछ लोग गुलाब की पंखुड़ियां लिए हुए दिखाई दिए तो कुछ लोग अपने हाथों में तिरंगा लेकर चल रहे थे।
हम लोग सब एक हैं। ये हम लोग ईद भी मनाते हैं, बकरीद भी मनाते हैं, होली भी मनाते हैं, दिवाली मनाते हैं और सावन भी मनाते हैं। अपने कांवड़ियों का फूलों से स्वागत भी करते हैं।
ये पहली मर्तबा नहीं है जब वहां मुस्लिम समुदाय के लोगों ने श्रद्धालुओं का फूलों से स्वागत किया हो। बीते कई सालों से काशी में सावन के सोमवार को ऐसी ही तस्वीरें देखने को मिलती हैं,
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज आजमगढ़ और वाराणसी के दौरे पर रहे। मुख्यमंत्री के इस दौरे के कई मायने निकाले गए। बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री खुद ग्राउंड जीरो पर जाकर समीक्षा बैठक कर रहे हैं, साथ ही सांसदों और विधायकों से फीडबैक भी ले रहे हैं,
ताकि लोकसभा चुनाव में पार्टी के खराब प्रदर्शन के कारणों का पता लगाया जा सके। इन्हीं मकसदों को जानने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहले आजमगढ़ पहुंचे। वहां मुख्यमंत्री ने मंडलीय समीक्षा बैठक की। इस बैठक में इलाके के सभी वरिष्ठ अधिकारी शामिल हुए।
आज भी सीएम योगी ने आजमगढ़ और बनारस मंडल की समीक्षा बैठक की। सीएम योगी की समीक्षा बैठक इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद सीएम खुद ग्राउंड जीरो पर जाकर वास्तविक स्थिति पता कर रहे हैं।
आजमगढ़ के बाद योगी आदित्यनाथ वाराणसी पहुंचे और वहां भी अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। इस दौरान सीएम योगी ने स्थानीय नेताओं और अधिकारियों से बातचीत कर विकास कार्यों और कानून व्यवस्था की समीक्षा की। साथ ही वाराणसी में लगने वाले सावन के मेले के बारे में भी जानकारी ली।
उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनावों में पार्टी के खराब प्रदर्शन के बाद बीजेपी में अब मंथन का दौर जारी है। इस बीच खबर यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की मुलाकात हो सकती है।
और ये मुलाकात इसी महीने की 27 तारीख को हो सकती है। जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ 27 जुलाई को नीति आयोग गवर्निंग काउंसिल की बैठक में शामिल होने के लिए दिल्ली आने वाले हैं। खबर है कि इसी दौरान उनकी मुलाकात पीएम मोदी से होगी। इसके अलावा योगी आदित्यनाथ गृह मंत्री अमित शाह और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी मुलाकात कर सकते हैं। हालांकि मुलाकात के दौरान किन बातों पर चर्चा होगी इसका तो फिलहाल पता नहीं चला, लेकिन बताया जा रहा है कि बैठक के दौरान उपचुनाव के बारे में विचार विमर्श हो सकता है। प्रधानमंत्री मोदी मुलाकात के दौरान उपचुनाव के लिए टिप्स दे सकते हैं। यूपी की 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं और इसके लिए बीजेपी ने कमर कस ली है। हाल ही में प्रदेश बीजेपी ने सभी मोर्चों के पदाधिकारियों को चुनाव में जुटने के साथ ही संबंधित विधानसभा क्षेत्रों में सक्रिय रहने का निर्देश दिया था। साथ ही पार्टी ने अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग, महिला और अल्पसंख्यक मोर्चा के पदाधिकारियों को बूथवार अपनी अपनी जातियों के प्रभावशाली लोगों की टीम बनाने का भी निर्देश दिया था।
मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल का दूसरा संसद सत्र आज से शुरू हो गया। सत्र शुरू होने से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मीडिया से मुखातिब हुए और इस दौरान उन्होंने विपक्ष पर जोरदार हमला बोला।
और पहले सत्र का जिक्र करते हुए कहा कि देश के 140 करोड़ लोगों ने बहुमत के साथ जिस सरकार को सेवा करने का मौका दिया, उसकी आवाज को कुचलने की कोशिश की।
2.5 घंटे तक देश के प्रधानमंत्री का गला घोंटने का, उनकी आवाज को रोकने का, उनकी आवाज को दबाने का लोकतांत्रिक परंपराओं में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसका कोई पश्चाताप तक नहीं है।
पीएम मोदी ने नकारात्मक राजनीति की आलोचना करते हुए सभी दलों से दलगत राजनीति से ऊपर उठकर काम करने की अपील की।
मैं आज आग्रहपूर्वक कहना चाहता हूं, देशवासियों ने हमें यहां देश के लिए भेजा है, दल के लिए नहीं भेजा है। ये सदन दल के लिए नहीं, ये सदन देश के लिए है।
आगे प्रधानमंत्री ने कहा कि देश की जनता ने फैसला दे दिया है और ऐसे में वो सभी राजनीतिक दलों से अपील करते हैं कि वो सभी अगले 5 साल तक देश के लिए जनता के हित में साथ मिलकर लड़े।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में 23 जुलाई यानी कल पेश होने वाले बजट का भी जिक्र किया। पीएम मोदी ने कहा कि कल हम जो बजट पेश करेंगे वो अमृतकाल का महत्वपूर्ण बजट होगा।
और ये बजट अगले 5 साल की दिशा तय करेगा, साथ ही विकसित भारत के लिए मजबूत आधारशिला भी रखेगा। पीएम मोदी ने कहा कि 60 साल बाद कोई सरकार तीसरी बार सत्ता में आई है और सरकार ने जो गारंटी दी है उन्हें पूरा करने के लिए काम किया जा रहा है।
और ये बजट 2047, जब आजादी के 100 साल होंगे, तब विकसित भारत का जो हमारा सपना है, उस सपने को पूरा करने की मजबूत नींव वाला बजट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे।
पीएम मोदी ने देश की इकोनॉमी पर बात करते हुए कहा कि भारत लगातार दुनिया में सबसे तेज गति से आगे बढ़ने वाला देश बना हुआ है और 8% ग्रोथ के साथ हम विकास के पथ पर आगे बढ़ रहे हैं। पॉजिटिव आउटलुक और लगातार बढ़ रहा है इन्वेस्टमेंट इस बात का सबूत है।
नीट पेपर लीक केस की गूंज संसद में भी सुनाई दी। मानसून सत्र के पहले दिन शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने नीट मामले पर बयान दिया तो विपक्ष ने सदन में हंगामा शुरू कर दिया।
और विपक्ष ने मानसून सत्र के पहले ही दिन नीट पेपर लीक मामले पर सरकार पर हमला बोला। शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने सदन में नीट परीक्षा के दौरान कुछ जगहों पर गड़बड़ी की बात तो मानी, लेकिन पेपर लीक के पुख्ता सबूत होने से इनकार किया।
There is no evidence of paper leak in last 7 years in any numbers. So there are incidents Already this case, right now, Speaker sir, this case is going in front of Honorable Supreme Court.
शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान के बयान पर विपक्ष ने आपत्ति जताई और हंगामा शुरू कर दिया। इस दौरान नेता विपक्ष राहुल गांधी ने भी नीट पेपर लीक को लेकर के शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान पर हमला बोला।
There is a very serious problem in our examination system. This is not just a question of NEET, it is in all the major examinations. Now, the minister has blamed everybody except himself, right? Frankly, I don't even think he understands the fundamentals of what is going on here.
वहीं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने भी नीट परीक्षा को लेकर केंद्र सरकार की मंशा पर सवाल खड़े कर दिए।
अध्यक्ष महोदय, ये सरकार किसी और का रिकॉर्ड बनाए ना बनाए, लेकिन पेपर लीक का रिकॉर्ड जरूर ये सरकार बनाएगी।
और नीट विवाद पर सुप्रीम कोर्ट में आज एक अहम सुनवाई हुई। इस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने परीक्षा में एक सवाल के दो ऑप्शन सही होने पर चिंता जाहिर की और इस पर राय लेने के लिए आईआईटी दिल्ली के एक्सपर्ट्स की कमेटी बनाने का आदेश दिया।
और सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर बनी आईआईटी दिल्ली के एक्सपर्ट्स की ये 3 सदस्यीय कमेटी मंगलवार दोपहर 12 बजे तक अपनी राय देगी। दरअसल नीट परीक्षा में एक सवाल के दो अलग अलग विकल्पों को सही मानकर नंबर दिए गए थे। एनसीईआरटी के पुराने सिलेबस के हिसाब से एक ऑप्शन ठीक था, जबकि एनसीईआरटी के नए सिलेबस के हिसाब से दूसरा ऑप्शन सही था और एनटीए ने इस सवाल के दोनों विकल्पों को सही मानकर नंबर दिए थे, जिस पर कुछ छात्रों की आपत्ति के बाद सुप्रीम कोर्ट ने आईआईटी दिल्ली के एक्सपर्ट्स की कमेटी बनाने का आदेश दिया।
माननीय सुप्रीम कोर्ट ने आईआईटी दिल्ली के डायरेक्टर्स को रिक्वेस्ट किया है कि आप में इनमें से जो सही आंसर है वो कल 12 बजे तक हमको अवगत कराएं कि क्या इसमें से सही आंसर है।
वहीं पेपर लीक मामले पर टिप्पणी करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पेपर 4 मई से पहले लीक हुए होंगे। अभी तक ऐसे कोई सबूत नहीं मिले हैं जिससे ये साबित हो सके कि नीट यूजी पेपर लीक इतना व्यापक था कि पूरे देश में फैल गया। नीट परीक्षा दोबारा होगी या नहीं, इस पर सुप्रीम कोर्ट ने आज की सुनवाई में कोई फैसला नहीं दिया। सुप्रीम कोर्ट में मामले की सुनवाई कल भी जारी रहेगी।
विशेष राज्य के दर्जे के मुद्दे पर बिहार के 13 करोड़ लोगों का सपना चकनाचूर हो गया, क्योंकि केंद्रीय मंत्री पंकज चौधरी ने आज साफ कर दिया कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया जा सकता।
इससे पहले आरजेडी नेता मनोज झा ने राज्यसभा में बिहार के लिए विशेष राज्य का दर्जा के साथ साथ विशेष पैकेज देने की भी मांग उठाई।
इस बिहार को वोटिंग स्टेट सिर्फ मत मानिए, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा जो हमारे उड़ीसा के साथी भी कह रहे हैं।
इस पर केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने लिखित जवाब दिया। उन्होंने साफ कहा कि मौजूदा प्रावधानों के तहत बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया जा सकता। बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग खारिज होते ही विपक्ष हमलावर नजर आया, जिस पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने पलटवार किया।
ये नरेंद्र मोदी का कहना है कि बिहार के विकास के बगैर पूर्वांचल का विकास नहीं। आगे डबल इंजन की सरकार है, बिहार के विकास में कोई कसर नरेंद्र मोदी नहीं छोड़ेंगे।
अब सरकारी कर्मचारी भी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यक्रमों में शामिल हो पाएंगे। मोदी सरकार ने 58 साल पुराना फैसला बदल दिया है, जिसके बाद कांग्रेस समेत कई विपक्षी पार्टियां बीजेपी पर हमलावर हो गईं।
केंद्र सरकार ने 58 साल पहले की तत्कालीन सरकारों के उन आदेशों में संशोधन किया है जिनमें सरकारी कर्मचारियों के आरएसएस की शाखाओं और कार्यक्रमों में शामिल होने पर रोक लगाई थी। मोदी सरकार के इस फैसले पर सियासत शुरू हो गई। आरएसएस ने सरकार के इस फैसले का स्वागत किया,
शासन ने आज उस पाबंदी को जो हटाया है, ये निर्णय समुचित है और भारत की लोकतांत्रिक व्यवस्था को ये निर्णय पुष्ट करेगा।
तो वहीं एआईएमआईएम अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने केंद्र सरकार के फैसले का विरोध करते हुए आरएसएस पर हमला बोला।
क्योंकि आरएसएस का जो मेंबर का ओथ होता है, पहले तो मराठी में था, बाद में उन्होंने उसको संस्कृत में किया, फिर थोड़ा अमेंडमेंट्स किए। वो ओथ आपको कहता है कि वो भारत की डाइवर्सिटी को, प्लुरलिज्म को नहीं मानते, वो तो हिंदू राष्ट्र के ऊपर कसम खाते हैं। तो जो हिंदू राष्ट्र के ऊपर कसम खाता वो तो इंडियन नेशनलिज्म के खिलाफ बात कर रहा है।
कांग्रेस ने भी मोदी सरकार के इस फैसले पर सवाल उठाए और उसे कटघरे में खड़ा किया।
अटल जी ने भी नहीं हटाई थी, उसके पहले जो सरकार थी जनसंघ के समर्थन से जनता पार्टी, उसने भी नहीं हटाई थी। तो इन्होंने क्यों नहीं हटाई? तो पिछले 10 साल में भाजपा की सरकार थी, उसने भी नहीं हटाई थी। अब क्या बात है?
हरियाणा के नूंह में कर्फ्यू जैसे हालात के बीच ब्रजमंडल यात्रा निकाली गई। यात्रा झिरकेश्वर मंदिर से पुन्हाना के लिए निकली तो पूरे इलाके को छावनी में तब्दील कर दिया गया।
और जिन रास्तों से ब्रजमंडल यात्रा निकली उन इलाकों पर कर्फ्यू जैसा नजारा देखने को मिला। साधु संतों की गाड़ियों के आगे पुलिस की 6-7 गाड़ियां चलती नजर आईं।
इस बार की व्यवस्था से कितना खुश नजर आ रहे हैं आप लोग को और कितना महत्व है इस यात्रा का?
जी, बहुत खुश नजर आ रहे हैं। प्रशासन ने बहुत ही अच्छी व्यवस्था कर रखी है।
80 किलोमीटर लंबी ब्रजमंडल यात्रा कड़े सुरक्षा घेरे में निकली तो बम बम भोले के जयकारों के साथ शिव भक्तों की टोली का जोश हाई दिखा। चूंकि पिछली बार की ब्रजमंडल यात्रा में हिंसा हो गई थी और काफी बवाल हुआ था, लेकिन बावजूद इसके हरियाणा के अलग अलग शहरों से लोग यात्रा में शामिल होने के लिए नूंह पहुंचे।
कि इस बार की जो व्यवस्थाएं थी क्या बिल्कुल ठीक थी? आप लोग वहां से नरहल मंदिर से निकले हैं।
इस बार बहुत अच्छी व्यवस्था प्रशासन द्वारा दी गई है हम लोगों को और हम बहुत खुश हैं इस चीज़ों को लेकर। जो पिछली बार हमारे साथ तो इस बार बहुत अच्छा काम हो रहा है प्रशासन के द्वारा, हम बहुत खुश हैं।
तो इस तरीके से आप देखते हैं कि अपने अपने गाड़ियों से लोग निकल रहे हैं।
क्योंकि पिछले साल नूंह में जो हुआ उसके निशान आज भी जिंदा हैं। इस बार भी ब्रजमंडल यात्रा में दंगा कराने की साजिश रची जा रही थी, लेकिन पुलिस की मुस्तैदी ने दंगाइयों की साजिश पर पानी फेर दिया, क्योंकि इस बार सुरक्षा बेहद कड़ी रही। ब्रजमंडल यात्रा के दौरान नूंह में रैपिड एक्शन फोर्स का पहरा रहा, तो वहीं बम स्क्वाड दस्ते को भी तैनात किया गया। ड्रोन से हर तरफ निगरानी की गई। वहीं यात्रा वाले रास्तों पर सीसीटीवी कैमरे लगाए गए। यात्रा शुरू होने से पहले पुलिस ने नूंह का चप्पा चप्पा छाना और संदिग्धों पर पैनी नजर रखी।
वहीं सोशल मीडिया पर भी पुलिस एक्टिव दिखी, जो लगातार ये जांच कर रही थी कि कहीं से कोई ऐसी पोस्ट शेयर ना हो जिससे हिंसा भड़के और हालात पिछले साल जैसे हो जाए। जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों के रोज रोज के हमलों से तंग आकर भारतीय सेना अब आर पार की लड़ाई पर उतर आई है। भारतीय सेना आज आतंकियों पर काल बनकर टूट पड़ी और उन्हें चारों तरफ से घेर लिया,
जिसके बाद दोनों तरफ से भयंकर फायरिंग हुई। राजौरी में सेना ने आतंकियों के ऊपर इतनी गोलियां बरसाईं कि पूरा इलाका गोलियों की आवाज से गूंज उठा।
जी मीडिया की टीम लगातार ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट कर रही है और इसी बीच फायरिंग की आवाज जो है वो आना शुरू हो चुकी है और इसीलिए आप देखिए लगातार जो लोग हैं वो यहाँ से भाग रहे हैं।
सेना के जवानों ने चारों तरफ से घेर कर आतंकियों पर गोलियां बरसाईं, तो वहीं आतंकी भी जवानों को निशाना बनाकर फायर करते रहे।
पूरी तस्वीरें आपको ग्राउंड जीरो से लगातार दिखा रहे हैं। कोशिश है सिक्योरिटी फोर्सेस की कि जल्द से जल्द आतंकियों को यहाँ पर ढेर कर लिया जाए और आप देखिए किस तरह से यहाँ पर लोगों में दहशत जो है वो लगातार बनी हुई है। 2 से लेकर 3 आतंकी और अभी सिक्योरिटी फोर्सेस पूरे इलाके को आप देखिए किस तरह से पूरा जो कॉन्वॉय सिक्योरिटी फोर्सेस से गुजर रहा था वो अभी रुक चुका है।
खबर सामने आ रही है कि सेना की गोलीबारी से एक आतंकी बुरी तरह जख्मी हो गया है,
वहीं गोलीबारी में एक शख्स के भी घायल होने की खबर है। राजौरी के जंगल में चौतरफा घिर चुके आतंकी अपनी मूवमेंट बदल बदल कर फायरिंग कर रहे हैं।
लेकिन सुरक्षा बल के जवान भी अलर्ट हैं।
एडिशनल फोर्सेस की जो मूवमेंट है वो यहाँ पर एक बार फिर से यहाँ पर हो चुकी है और फोर्सेस यहाँ पर जा रही हैं ताकि जल्द से जल्द ये आतंकी जो इन इलाकों में छुपे बैठे हैं उन्हें जल्द से जल्द ढेर कर लिया जाए।
घाटी में जम्मू कश्मीर पुलिस, सीआरपीएफ और सेना के जवानों के साथ साथ अब डॉग स्क्वाड की टीम को भी तैनात किया गया है।
पर है और आप देखिए बख्तरबंद गाड़ियां जो हैं भारतीय सेना की वो मौके पर पहुंची हैं और पूरे इलाके को लगातार सुरक्षा बलों ने यहाँ पर घेर लिया है। भारतीय सेना के जो जवान हैं वो लगातार चप्पे चप्पे पर यहाँ पर निगरानी रखे हुए हैं और पूरी तरह से आपको बता दें कि एक बड़ा combat operation, anti terror operation जो है वो यहाँ पर तेजी से जारी है।
आतंकियों के खिलाफ ये ऑपरेशन आज तड़के सुबह शुरू हुआ था, जो लगातार जारी है। सेना कोई ढील नहीं दे रही कि आतंकी बचकर भाग पाएं। हालांकि बारिश और खराब मौसम सुरक्षा बलों के लिए चुनौती जरूर बना हुआ है।
राजौरी में आतंकवादियों के खिलाफ ये ऑपरेशन उस वक्त शुरू हुआ जब आतंकवादियों ने रात करीब 3 बजे शौर्य चक्र से सम्मानित वीडीसी सदस्य पुरुषोत्तम लाल के घर पर हमला बोल दिया।
इस हमले में वीडीसी पुरुषोत्तम लाल के चाचा के घायल होने की खबर है। आतंकियों की कोशिश थी कि किसी तरह शौर्य चक्र से सम्मानित पुरुषोत्तम लाल को खत्म करके पूरे इलाके में दहशत फैलाई जाए, लेकिन चौकन्ना सुरक्षा बल के जवानों ने आतंकी हमले को नाकाम कर दिया।
में पहले बताया जा रहा है कि ग्रेनेड दागा और उसके बाद लगातार फायरिंग यहां पर की, जिसमें कि एक सेना का जवान जो है वो घायल हुआ है। इसके अलावा पुरुषोत्तम कुमार के एक अंकल भी जो हैं वो भी रिटेलिएट कर रहे थे।
दरअसल वीडीसी को वीडीजी यानी विलेज डिफेंस गार्ड भी कहा जाता है और आतंकवादियों ने वीडीजी पुरुषोत्तम लाल के घर पर यह हमला इसलिए बोला क्योंकि वीडीजी पुरुषोत्तम लाल ने कुछ महीने पहले ही एक आतंकी को ढेर कर दिया था। इस बहादुरी के लिए उन्हें शौर्य चक्र से सम्मानित भी किया गया था। बताया जा रहा है कि इसी का बदला लेने के लिए आतंकवादियों ने यह हमला बोला। आतंकी वीडीजी पुरुषोत्तम लाल को नुकसान पहुंचाकर अपने साथियों की मौत का बदला लेना चाहते थे, लेकिन सुरक्षा बलों ने आतंकियों की साजिश को कामयाब नहीं होने दिया और उल्टा उन्हें जंगल में चारों तरफ घेर लिया। 26 जुलाई को करगिल विजय के 25 साल पूरे हो जाएंगे। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करगिल वॉर मेमोरियल जाएंगे और शहीद जवानों को श्रद्धांजलि भी देंगे।
लद्दाख के उपराज्यपाल ब्रिगेडियर बीडी मिश्रा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे की जानकारी दी। उन्होंने ट्वीट कर बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की करगिल युद्ध स्मारक त्रास की यात्रा की व्यवस्था पर चर्चा करने के लिए उपराज्यपाल सचिवालय में एक बैठक की गई। बता दें कि करगिल युद्ध 1999 में हुआ था। ये युद्ध भारत और पाकिस्तान के बीच लड़ा गया था। भारतीय सैनिकों ने 3 महीने के संघर्ष के बाद पाकिस्तानी घुसपैठियों को खदेड़ दिया था। इस युद्ध में भारत के करीब 490 अधिकारी और जवानों की शहादत हुई थी और इसीलिए युद्ध में मिली भारत की जीत की याद में हर साल 26 जुलाई को करगिल विजय दिवस मनाया जाता है,
उत्तर प्रदेश के बरेली के गौसगंज में मुहर्रम के दिन उपद्रव करने वाले आरोपियों के खिलाफ योगी सरकार ने अब बुलडोजर एक्शन किया है। आरोपियों के मकानों पर बुलडोजर चलवाकर गिरा दिया गया है,
जिसकी तस्वीरें भी सामने आई। इन तस्वीरों में बुलडोजर मकान गिराते नजर आए। कुछ ही देर की कार्रवाई में बुलडोजर ने मकान को जमींदोज कर दिया। दरअसल बरेली में जिन घरों पर बुलडोजर चला, उनके रिश्ते मुहर्रम के जुलूस में हुई हिंसा से जुड़े हैं, जब ताजिया निकालने को लेकर के दो समुदाय आमने सामने आ गए थे। दोनों तरफ से पत्थरबाजी और मारपीट हुई थी, जिसमें तेजपाल नाम का एक शख्स गंभीर रूप से घायल हो गया था और इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। तेजपाल की मौत के बाद इलाके में तनाव की स्थिति बन गई। मृतक तेजपाल के परिजनों ने आरोपियों के घर बुलडोजर चलाने की मांग की और कार्रवाई न होने तक अंतिम संस्कार करने से इनकार कर दिया, जिसके बाद प्रशासन भी हरकत में आया और आरोपी के घर पर बुलडोजर चलवा दिया।
ऐसे में प्रशासन ने जो है उनकी बात मान ली है और अब एक तरफ जहां अंतिम संस्कार किया जा रहा है, दूसरी तरफ मैं दिखाऊं कैमरा से, देखिए ये वो आरोपी हैं मुस्लिम समुदाय से जुड़े, जिनके घरों पर बुलडोजर की कार्रवाई की जा रही है।
हालांकि तनाव के हालात बनते देख पहले से ही वहां भारी संख्या में पुलिस वालों को तैनात कर दिया गया था।
राजस्थान के झुंझुनू में अवैध खनन रोकने गई वन विभाग की टीम पर खनन माफियाओं ने हमला बोल दिया और वन विभाग के रेंजर को गाड़ी से कुचलकर मारने की कोशिश भी की।
वन विभाग की टीम पर हमले की ये वारदात झुंझुनू के सिंघाना इलाके में हुई, जहां अवैध खनन की सूचना पर रेंजर मुकेश मीणा की अगुवाई में कार्रवाई करने गई वन विभाग की टीम पहुंची और उन्होंने खनन कर रही जेसीबी और ट्रैक्टर को जब्त कर लिया, जिसके बाद खनन माफियाओं ने उन पर सरियों और लाठी डंडों से जानलेवा हमला किया और वन विभाग की गाड़ियों के साथ तोड़फोड़ की, जिसमें कई कर्मचारी घायल हो गए।
किराए होके बोलेरो जीप में आए और हमें रोक के हमारी गाड़ियों में तोड़फोड़ करी और स्टाफ के साथ लाठी डंडों सरियों से हमला किया।
बताया जा रहा है कि इस दौरान खनन माफियाओं ने वन विभाग के रेंजर को जेसीबी से कुचलने की भी कोशिश की। इस दौरान टीम के लोगों को भागकर अपनी जान बचानी पड़ी। वहीं खनन माफियाओं ने जब्त की हुई जेसीबी और ट्रैक्टर को भी छुड़ा लिया।
वो जो अपराधी था, आतन अपराधी, वो वहाँ पे खनन जेसीबी से खनन कर रहा था, आगे ट्रैक्टर भरा हुआ था। उसके बाद में हम जैसे रोकने गए, उसके खिलाफ कार्रवाई करने लगे तो वो ऊपर जेसीबी चढ़ाने का प्रयास किया, हमारे स्टाफ के साथ मारा पीटी की।
घटना की सूचना मिलने पर झुंझुनू पुलिस मौके पर पहुंची और वन विभाग के घायल कर्मचारियों को अस्पताल में भर्ती कराकर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी।
चीन ताइवान में एक बार फिर तनातनी बढ़ गई है। चीन ने फिर से हिमाकत करते हुए ताइवान की वायु सीमा में अपने लड़ाकू फाइटर जेट भेजे।
ताइवान में घुसपैठ करने की चीन की ये हिमाकत पुरानी है, लेकिन अब ताइवान भी चीन को मुंहतोड़ जवाब देने से नहीं चूकता। ताइवान डिफेंस मिनिस्ट्री के मुताबिक धोखेबाज चीन ने एक बार फिर सीमा लांघते हुए घुसपैठ की कोशिश की और ये कोशिश फाइटर जेट और युद्धपोतों के जरिए की। चीन ने अपने 12 फाइटर प्लेन के जरिए ताइवान की वायु सीमा में दखल किया और आसमान पर मंडराता रहा, जिसके बाद ताइवान एयरफोर्स ने भी वार्निंग देते हुए चीन के फाइटर प्लेन को सीमा से बाहर जाने के निर्देश दिए। चीन इतने से भी नहीं माना तो ताइवान आर्मी के मुताबिक वायु सीमा के साथ समुद्री सीमा में भी चीन के युद्धपोतों ने घुसपैठ की। पीएलए के करीब 8 सैन्य युद्धपोत ताइवान की समुद्री सीमा में दखल देकर ये दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि ताइवान उसका हिस्सा है। चीन की लगातार इस हिमाकत का जवाब देने के लिए अब ताइवान भी जल्द मिलिट्री ड्रिल शुरू करने वाला है, ताकि चीन की इस हरकत का पूरे एक्शन के साथ जवाब दिया जा सके।
रूस और यूक्रेन जंग को 2.5 साल से ज्यादा का समय बीत चुका है, लेकिन उनके गोला बारूद हर दिन आग बरसा रहे हैं। वॉर जोन से एक्सक्लूसिव वीडियो सामने आया है, आप भी देखिए।
आग बरसा रहे ये रॉकेट लॉन्चर सीधे यूक्रेन की धरती पर गिर रहे हैं। रूस अपने इस मल्टीपल रॉकेट लॉन्चर से यूक्रेन पर ताबड़तोड़ हमला कर रही है, जिसका एक्सक्लूसिव वीडियो सामने आया है। रूसी आर्मी दनादन रॉकेट लॉन्चर से गोले दागते हुए यूक्रेनी आर्मी कैंपों को निशाना बना रही है, जिससे यूक्रेन को बड़ा नुकसान पहुंच रहा है। वहीं रूसी अटैक की ये दूसरी तस्वीर भी देखिए। रूस आर्मी अपने D-30 howitzer तोपों से यूक्रेन में गोले दाग रही है। रूसी आर्मी लगातार यूक्रेन पर अटैक किए जा रही है ताकि यूक्रेन आर्मी को वो तबाह और बर्बाद कर सके। रूस अगर यूक्रेन पर ताबड़तोड़ अटैक कर रहा है तो यूक्रेन भी रूसी आर्मी पर कहर बनकर टूट रही है। इस वीडियो को देखिए। यूक्रेनी आर्मी विध्वंसक ड्रोन के जरिए रूसी आर्मी के टैंक को निशाना बना रही है। यूक्रेनी आर्मी ड्रोन के जरिए पहले रूसी आर्मी के टैंक को ट्रैक कर रही है और फिर उस पर सटीक अटैक कर टैंक को तबाह कर दे रही है। ड्रोन अटैक से रूसी आर्मी के टैंक घने जंगलों में भी बच नहीं पा रहे हैं।
अफगानिस्तान की तालिबानी सरकार ने पाकिस्तान को एक बड़ा झटका दिया। तालिबानी सरकार ने पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर के दावे को मानने से इनकार कर दिया और भारत के दावे पर मोहर लगा दी।
और ये तब हुआ जब 3 दशक बाद अफगानिस्तान की सीमाओं का मूल्यांकन किया गया, जिसमें पाकिस्तान, जम्मू कश्मीर, तजाकिस्तान शामिल हैं। खास बात यह है कि मूल्यांकन के दौरान तालिबानी मंत्रालय की तरफ से पाकिस्तान के कब्जे वाले क्षेत्र का इस्तेमाल नहीं किया गया, यानी अफगानिस्तान की तरफ से पीओके पर पाकिस्तान के दावे को साफ दरकिनार कर दिया गया। तालिबान सरकार का ये बयान भारत के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण है, तो वहीं पाकिस्तान के लिए झटके की तरह है। अफगानिस्तान के इस ऐलान के बाद से ही पाकिस्तानी आर्मी हेडक्वार्टर और आईएसआई कैंप में खलबली मच गई। पीओके पर 3 फ्रंट से पहले ही घिर चुकी शहबाज एंड टीम अब इस नए ऐलान के बाद पूरी तरह से बैकफुट पर है। दरअसल पीओके में पाकिस्तानी आर्मी और पुलिस की ज्यादती की खबरें अक्सर सामने आती रहती हैं और यही वजह है कि पीओके में भी पिछले कुछ महीनों से भारत में शामिल कर लेने की मांगें उठने लगी हैं। तो वहीं भारत ने पीओके को हमेशा ही अपना हिस्सा माना है और ये भी साफ कर दिया है कि सही समय पर पीओके का जम्मू कश्मीर में विलय किया जाएगा,
पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी के संस्थापक इमरान खान इन दिनों बदतर जिंदगी जीने के लिए मजबूर हैं। ये दावा कोई और नहीं बल्कि खुद इमरान खान ने किया है।
जिसके मुताबिक उन्हें ऐसी जेल में कैद करके रखा गया है जो आमतौर पर आतंकवादियों के लिए होती है। जेल इतनी छोटी है कि उसमें चलने फिरने, हिलने डुलने तक की भी जगह नहीं है। इमरान खान के मुताबिक इस काल कोठरी में उन्हें एक कैदी के मूलभूत अधिकारों और मानवाधिकारों से भी वंचित कर दिया गया है। पाकिस्तानी अखबार डॉन में छपी एक खबर के मुताबिक इमरान खान ने ब्रिटेन के समाचार पत्र the Sunday times को जेल से दिए एक साक्षात्कार में ये दावे किए। इंटरव्यू में इमरान खान ने दावा किया कि उन्हें 7 से 8 फुट की एक जेल में कैद करके रखा गया है, उन्हें किसी से मिलने की अनुमति नहीं है, उन पर 24 घंटे निगरानी रखी जा रही है, पेंसिल और कागज रखने की भी अनुमति नहीं है, यहां तक कि बुनियादी मानवाधिकारों से भी वंचित रखा गया है। इमरान खान करीब एक साल से रावलपिंडी की उच्च सुरक्षा वाली अडियाला जेल में कैद हैं। इमरान खान की पत्नी बुशरा बीबी ने भी जेल प्रशासन पर कई गंभीर आरोप लगाए। बुशरा बीबी के मुताबिक जेल में इमरान खान की जान को खतरा है, इमरान खान को खराब हालातों में रखा जा रहा है और उनको दूषित खाना दिया जा रहा है।
अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने नवंबर में होने वाला राष्ट्रपति चुनाव न लड़ने का फैसला लिया है। बाइडेन ने फैसला उस वक्त लिया जब उनकी डेमोक्रेटिक पार्टी के नेता और समर्थक उनसे उम्मीदवारी वापस लेने की अपील कर रहे थे।
जिसके बाद जो बाइडेन ने एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर चिट्ठी के जरिए चुनाव लड़ने से मना कर दिया और अमेरिकी राष्ट्रपति पद की रेस से बाहर हो गए। जो बाइडेन ने अपने एक्स हैंडल पर लिखा, राष्ट्रपति के रूप में सेवा करना मेरे जीवन का सबसे बड़ा सम्मान रहा है और मेरा इरादा फिर से चुनाव लड़ने का था, लेकिन मेरा मानना है कि ये मेरी पार्टी और देश के हित में है मैं आने वाला चुनाव ना लड़ूं और केवल राष्ट्रपति के रूप में अपने बचे कार्यकाल के लिए अपने कर्तव्यों को पूरा करने पर ध्यान केंद्रित करूं। जो बाइडेन ने राष्ट्रपति पद की रेस से हटने के बाद डेमोक्रेटिक पार्टी की प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट के तौर पर उपराष्ट्रपति कमला हैरिस का नाम आगे बढ़ाया। हालांकि कमला हैरिस के नाम की अभी आधिकारिक घोषणा होनी बाकी है, लेकिन ये लगभग तय माना जा रहा है कि ये चुनाव ट्रंप और कमला हैरिस के बीच होने जा रहा है। वहीं रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार और पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भी बाइडेन के नाम वापस लिए जाने पर अपनी प्रतिक्रिया दी और कहा कि उनके लिए बाइडेन के मुकाबले कमला हैरिस को चुनाव में हराना ज्यादा आसान होगा।
राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी के लिए जो बाइडेन का समर्थन मिलने के बाद कमला हैरिस के लिए चुनाव जीतना बड़ी चुनौती होगा और अगर वो ऐसा कर पाती हैं कि अमेरिका की राजनीति में एक नया इतिहास वो लिख पाती हैं तो ये जरूर एक बड़ी उपलब्धि होगी।
क्योंकि अगर कमला हैरिस ये चुनाव जीतती हैं तो वो अमेरिका के इतिहास में राष्ट्रपति बनने वाली पहली महिला होंगी। इससे पहले जब वो उपराष्ट्रपति भी चुनी गई थी तो भी वो इस पद पर पहुंचने वाली पहली महिला, पहली अश्वेत अमेरिकी थी। कमला हैरिस भारतीय मूल की हैं और उनके पिता जमैका मूल के हैं। कमला हैरिस साउथ एशियन और ब्लैक दोनों ही कम्युनिटी से जुड़ी हैं और ये राष्ट्रपति चुनाव में उनके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। कमला हैरिस की उम्मीदवारी की अभी औपचारिक घोषणा नहीं हुई है, लेकिन उससे पहले ही अमेरिका के अश्वेत मतदाता हैरिस को समर्थन देने की बात कह रहे हैं।
अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने दोबारा राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने से इनकार क्यों किया, आइए अब आपको इसकी वजह हम समझाते हैं। बाइडेन के राष्ट्रपति की रेस से बाहर होने की सबसे बड़ी वजह रही उनकी सेहत, जिसे ट्रंप ने एक बड़ा चुनावी मुद्दा बनाया और उन्हें राष्ट्रपति पद के लिए अनफिट कहा। वहीं डिबेट के दौरान कई मौकों पर उन्हें चीजों को भूलते देखा गया। पहली प्रेसिडेंशियल डिबेट में जो बाइडेन को डोनाल्ड ट्रंप के हाथों हार झेलनी पड़ी थी। इस डिबेट में बाइडेन ट्रंप के सामने कमजोर और असहज दिखे थे। 13 जुलाई को पेंसिल्वेनिया की रैली के दौरान ट्रंप पर जानलेवा हमला हुआ और उसके बाद जनता में ट्रंप के लिए सहानुभूति पैदा हो गई थी। माना यह जा रहा है कि इससे ट्रंप को फायदा और बाइडेन को नुकसान हुआ। अपनी ही पार्टी में बाइडेन की उम्मीदवारी को लेकर विरोध चल रहा था और उन पर नाम वापस लेने के लिए दबाव बनाया जा रहा था। मानसून के इस मौसम में देश के कुछ हिस्से बाढ़ बारिश से बेहाल हैं। गुजरात के सूरत में सड़कें तालाब बन गई हैं, जिससे लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
ये तस्वीर सूरत से आई है, जहां हर ओर पानी का कब्जा दिखा। सड़कों पर सैलाब नजर आया। सूरत में जोरदार बारिश के बाद बाढ़ जैसे हालात बन गए। सूरत में भारी बारिश लोगों के लिए आफत बन गई। बारिश से सड़कें मानो तालाब में तब्दील हो गई। जगह जगह से गाड़ियों के फंसने की तस्वीरें सामने आई। सूरत के कई इलाकों में लोग बारिश के पानी से जूझते दिखाई दिए। वहीं मूसलाधार बारिश से निचले इलाकों में लोगों के घरों तक बारिश का पानी पहुंच गया। जल भराव ने लोगों के लिए कई समस्याएं पैदा कर दी। गुजरात के द्वारका से कहर की तस्वीरें सामने आई, जहां बाढ़ के बीच 3 लोग पेड़ पर फंस गए, जिसके बाद 3 लोगों का हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू किया गया। गुजरात में बाढ़ के बिगड़ते हालात के बीच सेना को खुद उतरना पड़ा। द्वारका इलाके में सेना ने सफल रेस्क्यू ऑपरेशन चलाकर तीनों लोगों को सुरक्षित निकाल लिया।
मध्य प्रदेश में भारी बारिश से हालात बिगड़े हुए हैं। कई जिलों में हुई तेज बारिश के बाद सड़कों पर सैलाब का मंजर है। हालात तो ये हो गए हैं कि सड़कों पर नदी की धारा बहती हुई दिखाई दे रही है।
ये तस्वीर मध्य प्रदेश के सीहोर की है, जहां भारी बारिश के बाद सड़कों पर सैलाब उमड़ आया। हालात ये हैं कि सड़क पर पानी की तेज धार बह रही है, लेकिन बावजूद इसके लोगों की यहां लापरवाही भी दिख रही है। इस वीडियो में देखिए, सड़क के दोनों तरफ लोग खड़े हैं, कोई पानी को पार करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा। वहीं एक ट्रैक्टर पानी की इस तेज धार में सड़क पार करने का जोखिम उठा लिया और फिर पानी की तेज धार में उतार दिया। किसी तरह ट्रैक्टर ने रास्ता पार किया। वहीं दूसरी तस्वीर भी देखिए, बाइक पर सवार एक परिवार ये जोखिम उठाने के लिए कुछ आगे बढ़ा, लेकिन पानी की तेज धार को देखते हुए आगे बढ़ने का फैसला टाल दिया।
पत्नी और बच्चे बाइक से उतर गए और बाइक सवार भी आगे बढ़ने की जगह वापस लौट गया। भारी बारिश से बेहाल मध्य प्रदेश का सिवनी जिला भी दिखा। यहाँ तो घरों में पानी घुस गया है। इतना ही नहीं, घर से पानी निकालने के लिए पानी के मोटर तक का इस्तेमाल करना पड़ा। मकान दुकान सबके अंदर पानी घुसा मिला। सड़कें भी पानी से लबालब भरी नजर आईं। लोग उसी पानी में चलकर घर पहुंचते भी दिखे।
महाराष्ट्र के सांगली में भारी बारिश की वजह से पूरा शहर जलमग्न हो गया। सड़कें पानी से भरी नजर आईं तो वहीं दुकान से लेकर मंदिर तक पानी में डूबे हुए हैं।
पिछले कई दिनों से देश के अलग अलग हिस्सों में लगातार बारिश हो रही है, जिसकी वजह से बाढ़ जैसे हालात हो गए हैं। तस्वीरें महाराष्ट्र के सांगली की हैं, जो बताती हैं कि कुदरत जब क्रोध में आ जाए तो क्या होता है। शहर के शहर समंदर में तब्दील हो जाते हैं, गलियों में नदियां बहने लगती हैं। बाढ़ बारिश की ये तस्वीरें प्रकृति के प्रकोप की गवाही दे रही हैं। जहां एक नजर जा रही है वहां बस पानी ही पानी नजर आ रहा है। सड़कें दरिया बन गई हैं और जिसकी वजह से लोगों को आने जाने में काफी परेशानी हो रही है। लगातार हो रही बारिश की वजह से आसपास का पूरा इलाका तालाब में तब्दील हो गया है। सांगली से जो तस्वीरें सामने आई वो हैरान करने वाली हैं। लगातार हो रही बारिश की वजह से मंदिर परिसर पूरा दरिया बना हुआ है। मंदिर का ये हाल आज हुई बारिश के बाद हुआ। बारिश इतनी ज्यादा तेज थी कि देखते ही देखते पानी ने पूरी जगह को अपनी आगोश में ले लिया। मंदिर की इस तस्वीर को देखकर लगता है मानो ये मंदिर किसी दरिया में बना हो। मंदिर में पानी भर जाने की वजह से मंदिर को बंद कर दिया गया है।
Zee News.